हेलो जैहीं दोस्तों बंदे मातरम स्वागत है आप सभी का सत्या एक्सलेंट यूटूब चैनल में दोस्तों यहाँ पर मैं आपके लिए लेके आये हूँ एक कैमपस भरते की सोचना जो बहुत ही इंपोर्टेंट है उन लोगों के लिए जो लोग आई टी आई पास आउट ह वाले यहां पर नहीं लगने वाला है और यहां पर मैं आपको दिखाता हूं यह आपकी कहां लगने क्या इसकी बिल्टी और क्या इसमें क्या इसमें और भी कंडिशन रखा गया है तो नीचे आते हैं दोस्तों तो जैसे यहां पर देख सकते हैं यह सुजुकी मोटर गुजरात है इसकी ड्राइब भारत पूर जो राजस्थान में यह आपका कैंपस लगने वाला है इसमें है टर्णर है वेल्डर है लेक्टिशिंफ कर Edel there पिप्यो Min barre डिया गया है ट्रेक्टर मेकनिक अर नीचे आते हैं तो यहां पर गलाग सकते हैं यहां पदोस्तों इन इन्रेड हों के यदि आप है तो आप यहां कैंपस बहाग ले सकते हैं कैंपस मॉन्चिंत यह पर जो आ ओय da- tr opp by यूगत्II क्या है तो देख सकते हैं यहां पर मांगा गया है पंच पंच पर्षयूटर आपका है स्कूल मार्क में होना चाहिए ठीक है 35 पशेंट है तब ही आफिसमें जा सकते हैं और साथ साथ तो इसagement होना जरूरी है, 40% यहाँ पर मांगा गया है, जैसे कि देख सकते हैं, और age की बात करें, दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, age जो limit दिया गया है, 18 से 22 year के है लोग इसमें भाघ करते हैं, यहाँ पर हम नीचे आते हैं, दोस्तोण टेन पास यार tabiiSONE, आउट इयर अथा 2015 से 2019 ठीक है तक जितने भी कंडिडेट पास आउट हुए वही किसमें भाग ले सकते हैं और यहां पर जैसे कि मैं आपको पहले बता दिया कि वनले मेल कंडिडेट ही इसमें भाग ले सकते हैं और यह जो आपकी वेकेंसी यह कब कहां पर लगने वाली है मैं आपको पहले ही बता देंगा जोगनिया रोड इनिस्टरियल एरिया भारतपूर राजस्तान यहां पर पिन कोड भी दिया गया देख सकते हैं बतिश सव एक ठीक है अब यहां पर हम बात करते हैं कि इसमें जो आपका डेट है यह किस डेट को कैंपस लगने वाला है तो दे 2019 में government ITI भारतपूर में आपका return exam होगा था दो दिन आपका return exam होगा और यहां पर बात करें 11 दिसमबर को 2019 को government, ITI भारतपूर face to face interview होगा ठीक है जैसे हर एक campus selection में आपका interview होता है उसे तरह आपका interview होगा अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको क्या क्या डॉकुमेंट लेकर जाना है तो देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया candidate will have to write all animate document to set up photo state ID proof support card या passport photo तो यहाँ पर कहा जा रहा है आपको हर एक document का पहले तो two copy ले जिएगा जिसको फोटो कापी भी बोलते हैं वह ले लिजिएगा उसके बाद अधार card कोई भी passport site photo ले लिजिएगा और दोहां दोस्तों जाने से पहले इस नंबर पर आप जरूर सुचित कर लिजिएगा और भी आपको कोई भी आउट होता है तो तो इस वीडियो में आपको दोस्तों में आपको यही जनकारी दिया यदि आपको जनकारी अच्छी लगवा या किसी भी कैंपस सेलेक्शन या रुजगार मिला या अपरेंटिसी की जनकारी अपने मुवाइल पर सबसे पहले पाना चाहते तो आप हमारे चैनल को सस्क्राइब करके साथ ही साथ घंटी वाले आइकन को भी प्रेस के लिए जिएगा हमारी हर एक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और हर एक जानगारी सबसे पहले प्राप्त कमे के लिए